हे फैंस राजिस शेयर काफी दिनों से एक कमेंट जो हमारे टेलिग्राम के चैनल और हमारे यूटूब के ऊपर आ रहा था कि Android 12 में आपको एक नोटिफिकेशन देखने को मिलता है उसको कैसे डिसेबल करें कौन सा नोटिफिकेशन है वो मैं आपको दाता हूँ वो नोटिफ यहां को उससे प्राब्लम आ रही है तो यह वीखिए जैसे हमारे पास जो है यह रेडमी नोट 10 प्रो है यह मैं जो है यहां पर आपको एक चोटा सा डॉट दिखाते वेपर अगर आप क्लोज कर देते हैं तो यहां पर आपको एक नोटिफिकेशन देखने को मिलता है जो क कभी भी आप कैमरे को लांच करेंगे यह माइक यह लोकेशन सर्विसेज वहां पर आपको एसा एक नोटिफिकेशन देखने को मिलता है यह एक एंडुए 12 का सीक्योर्टी फीचर है जिससे आपको यह पचलता है कि कोई ना कोई एप्लिकेशन जो है आपके फोन के अंदर कर का देखने को और आपको आपको बटविकेशन को देखने को उसके बाद जो जिसके बाद जो कभी भी विजिबल नहीं होगा तो इसके लिए आपको PC चाहिए ना फोन का बूर्टर अनलॉग करना है ना TWRPG करने की ज़रूर से तो आज की वीडियो उसी के उपर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक ज़रू कर दीज़ेगा चैनल के सपोर्ट एंड मोटिवेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर करते हैं कि कैसे आप इन नोटिफिकेशन को डिसेबल कर पाएंगी तो इसके लिए पहले आपको क्या करना है आपने फोन की सेटिक्स में जाईए जैसा किसी आपको पता है कि आपको इसमें USB डिबगिंग मोड को इनेबल करना पड़ेगा तो उसके लिए डेवलपर नमबर होता है उसको ट्याव करने पर होता है बट देख पा रहे हैं हमारे phone के अंतर जो है developer option जो अब enable हो चुका है तो अब हम phone के settings में जाएंगे वहाँ पर आपको additional settings में developer options का एक option देहने को बिलेगा इसके उपर tap कीजिए यहाँ पर इस developer option को enable कर दीजिए और नीचे आपने यह USB debugging mode इसको enable कर देना है यह दोनों चीजिए ज़रूरी है और इसको ok कर देंगे ok करने के बाद ही यह enable होगा कि new iPhone में ok करना पड़ता है बट कई phones में इसमें ok करने की जरूर नहीं पड़ती है बस आपको developer options को enable करना है और USB debugging mode को enable कर देना है और ok कर देना है अब हमारा phone का काम यहाँ पे खतम हुए है ना आपको phone को off करना है ना कुशनी करना है phone को ऐसी छोड़ देना है अब हम चलते हैं एक बार PC के ऊपर तो यह देखिए अब हम PC के ऊपर आ चुके हैं PC के ऊपर सबसे पहले आपने जो ADB कमांड ड्राइवर से इनको अपने PC में इंस्टॉल कर लेना है तो आप इसको पर डबल क्लिक करेंगे कि आपके PC ये लैप्टॉप में इंस्टॉल होना स्टार्ट करेंगे आप वाइल लिखते चाहिए और इनको इस करते रहे तक ये आपके PC में इंस्टॉल हो सके और आप ADB कमांड को ठीक तरीके से अपने phone में रन कर पाएं तो ये लिखिए next करेंगे फिनिश करेंगे ये आपको ये प्लैट्फॉर्म टूल का फोलडर आप इसको एक्स्ट्रैक्ट कर लेंगे और आपको कुछ ऐसा फूल्डर जो है यहां पर देखने को मिलेगा ये फोल्डर आपको इधान ब्रहनना है कि आपको देखने को मिलता है अब उसके बाद आपको कुछ को को रन करना यानि कुछ कमांड को होती है कि मिस कमांड के डिस्क्रिप्शन में सारे के सारी कमांड डाल दूँगा तो यह सबसे पहले वाली कमांड है यह आपके जो है कैमरा और माइक के नोटिफिकेशन उनको डिसेबल कर देगी आप ध्यान से यहां पर फॉल्स लिखा यानिकी फॉल् को अगर आपको लगता है इनको आपने वापिस से ईनेबल करना तो सिर्फ फॉल्स की जगह आपने तूलिख के इन कमांड को फिर से रण कर दिना है क्या है डिए जिसके Pandemie को देधिए को फिर से कमांड एक फिर जायना हौ 백신 आपको पिर इसके उनेबल करना है आप उसके बाद आपने क्या करना है अपने फोन को अपने PC ये Laptop के साथ connect कर देना है अब हम अपने फोन को अपने PC के साथ connect करते हैं तो यह फोन को हम connect कर चुके हैं अब हम चलेंगे platform tools का जो folder है उसको open करेंगे उसके उपर लिखेंगे cmd और enter माल देंगे आपको यह ध्यान डिवाइस इस command को आप करेंगे अब आपको जो है यहां पर लिस्ट ऑफ डिवाइस और आपको साई से फोन के ओपर एक पॉपप भी आएगा कि USB डिवाइन वोड से आपने PC करना है कि नहीं करना है तो इसको करने कि मैं इसको यूज कर चाहूं तो औरेडी है हमारी PC के पर यहां पर लिखा हुआ ना बहुत ज़रूरी अगर लिखा हुआ नहीं आता है यह प्लेस यह ब्लैक रहता है तो डैटकी सकनेक्टेड नहीं है आपका ADV डिवाइस सब पता कर सकते हैं अब हम कैमरे को डिसेबल करने के लिए एच यह सबसे पहली कमांड ती उसको यहां करना है तो फॉल्स की जगाँ आप ट्रूली देंगे वहां पर अब मैं इसको यहां पर रण करता हूं तो यह यहां पर हमने पेस्ट कर दी और एंटर कर दिया एंटर करते हैं कुछ नहीं होगा आपको सीधा वापीस आपकी टूल में वसी है देगी तो यह हमने कैमरे को यहा से यहां पर पेस्ट कर दिजिए और लोकेशन की बिडिसेबल हो जाएगा एक बार हम फोन पर चलते हैं और च्टैक करते हैं जो नोट्योविशन पहले आपको देखने को मिल रहे थे हैं वहम चछलते हैं फोन पर तो यह दिरे की फोन चलते हैं हम कैमरे को फिर से लॉन्च कि मिलते हैं तो इस तरीक से आप इन नोटिफिकेशन को डिसे बल कर सकते हैं आधी इनकेंस आपने फिचर फिर से इनको करना था आंगर फ्रसे दिखा एक पर हम फिर से प्यूल को पर जलते हैं जैसे कि हमने यह कमांद कि ऐनके अम और आском dolce यहां पर तेना है और यहां से copy कर लीजिए, copy and paste और enter कर दीजिए, तो यही command successfully run हो गया है, अब वहाँ पर चलते हैं phone के ओपर, तो यह भी है, अगर मैं फिर से अब camera को launch करता हूँ, अब आपको यहां पर notification तेखने को मिल दा है, क्योंकि हमने उस command को फिर से enable कर दिया है, यह दिखे, green कर रहे का custom recovery की, तो अगर आप भी इन notification को पसंद नहीं करते हैं, तो इस method से आप इनको disable कर सकते हैं, और वापिस enable भी कर सकते हैं, तो उमीद करता हूँ, आपको आज के वीडियो पसंद आया हो, आप वीडियो पसंद आया हो, तो वीडियो को like जरू कर दीजेगा, चैनल के support and motivation के लि मिलते हैं नेक्स वीडियो में, तपके लिए टेकियर, और बाइबाए!